इस वीडियो के अंदर बात करेंगे, क्या आप I N D money application use करते हैं? अगर आप I N D money application use करते हैं तो आप I N D money application से अपना एस I P कैसे चालू करेंगे, यानी कि आप I N D money application से आप Mutual Fund में अपना एस I P कैसे चालू कर सकते हैं, आप अपना इन्वेस्टमेंट कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। चाहो तो आप सौ रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं, चाहो तो आप पाँच सौ रुपये से, या आपके पास जितना पैसा हो उतने पैसे से अपना एस I P चालू कर सकते हैं। कैसे करना है पहली बार आपको इस वीडियो के अंदर सीखने को मिलेगा और पूरी जानकारी के साथ बताएंगे। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में आपको I N D money application open करना होगा। अगर आपने अभी तक इसके अंदर अपना फ्री में डीमेट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके सबसे पहले आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करिएगा। डाउनलोड करने के बाद इसमें अपना फ्री में डीमेट अकाउंट ओपन कर लीजिएगा। और इस एप्लीकेशन की खास बात यह है कि यहाँ पर आप यूएस मार्केट में और इंडियन मार्केट्स में, म्यूचुअल फंड्स में, FD में सारा कुछ इन्वेस्टमेंट यहीं से कर सकते हैं, मात्र एक एप्लीकेशन से। यूएस मार्केट में आपको कोई दूसरा एप्लीकेशन यूज करने की ज़रूरत नहीं है इन्वेस्टमेंट करने के लिए। तो हम यहाँ पर अपना लॉक डालेंगे। सबसे पहले जैसे आप यहाँ पर अपना लॉक डालेंगे, आपका I N D money application कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर मैंने कुछ रुपए इन्वेस्टमेंट करके रखे हैं इंडियन Stocks मार्केट में, जैसा कि यहाँ पर ये दिख रहा होगा I N D stocks, और यहाँ पर दिख रहा होगा हमारा my stock, और ये हमारा है पोर्टफोलियो। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने कुछ रुपए इन्वेस्ट किए हैं और उस पर हमें कितना रिटर्न मिल रहा है वो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। लेकिन हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार आप अपना Mutual Fund में अपना एस I P कैसे चालू करेंगे। तो Mutual Fund में एस I P चालू करने के लिए यहाँ पर मिल जाएगा इस तरीके से पेज, आप इस पर क्लिक करेंगे, या फिर आपको यहाँ पर मिल जाएगा Mutual Fund, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो आपको Mutual Fund पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि मैंने Mutual Fund के अंदर कितना इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है। तो यहाँ पर मैंने कुछ पैसे इन्वेस्टमेंट करके रखे हुए हैं Mutual Fund में, लेकिन मैंने अदर एप्लीकेशन से इन्वेस्टमेंट किया था, तो जो हमारा यहाँ पर भी दिख रहा है, देख सकते हैं कि उसका वैल्यू कितना है और एक दिन में हमें रिटर्न कितना मिला हुआ है, टोटल रिटर्न कितना मिला हुआ है, हमारे कौन-कौन से फंड्स हैं। तो हम यहाँ पर माई फंड्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे सारे के सारे फंड्स दिखाई देंगे। जैसा कि देख सकते हैं हमारे पास सेवन फंड्स हैं जिसके अंदर मैंने इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है, किसके अंदर मैंने कितना इन्वेस्ट किया है, करंट वैल्यू क्या है, कितना प्रॉफिट और लॉस हो रहा है, सारा कुछ आपको दिखाई दे रहा होगा। तो हम यहाँ पर अपना एस I P चालू करेंगे आज इसके अंदर पहली बार अपना I N D money application में। तो इस तरीके से आपके सामने पेज आएगा, यहाँ पर दिखाई देगा डेली एस I P, यहाँ पर मिलेगा वन टाइम और यहाँ पर मिलेगा स्टार्ट एस I P.
डेली एसआईपी का मतलब कि आपका डेली डेली आपका रोज रोज आपका जो अमाउंट होगा वो आपके बैंक से कटता रहेगा। वन टाइम का मतलब है कि जैसे आज आप एक ही बार में सारा पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वन टाइम करेंगे। एसआईपी का मतलब है कि हर वीकली हर मंथली आप जो पैसा सेट करेंगे वो ऑटोमेटिक इन्वेस्टमेंट होता रहेगा। तो यहाँ पर आपको स्टार्ट एसआईपी पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आप अपना एक बार कैलकुलेट भी कर सकते हैं किस तरीके से ये काम करता है। अब यहाँ से आ जाएंगे आप बैक, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ से आ जाएंगे बैक। बैक आने के बाद अब यहाँ पर आपको सबसे पहले सर्च बार पर क्लिक करना है या फिर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे कैटेगरी के फंड्स दिखाई देंगे। जैसे ये ट्रेंडिंग फंड्स मिल जाएंगे, हाई रिटर्न फंड्स मिल जाएंगे, उसके बाद इक्विटी फंड्स यहाँ पर मिलेंगे। तो अब आप किस फंड्स के किस कैटेगरी में अपना एसआईपी चालू करेंगे, जैसे कि large cap, mid cap, small cap, large and mid cap, flexi cap और मल्टी कैप। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा लार्ज कैप, यानी कि उस फंड्स के अंदर जिस फंड्स के अंदर आप पैसा इन्वेस्ट करेंगे वो फंड्स क्या करेगा कि बड़ी बड़ी यानी कि लार्ज कंपनियों के अंदर आपका पैसा लगाएगा। मिड कैप का मतलब है कि स्मॉल, यानी कि मिड कैप का मतलब है कि ना छोटी कंपनी ना बड़ी कंपनी, जो आपका स्मॉल यानी कि मीडियम की है उसके अंदर आपका ये वाला फंड्स पैसा लगाएगा। स्मॉल कैप का मतलब है कि स्मॉल कैप फंड्स में अगर आप पैसा डालेंगे तो स्मॉल कैप फंड क्या करेगा कि आपका पैसा छोटी छोटी कंपनियों में लगाएगा। तो सबसे रिटर्न ज़्यादा यहाँ पर मिलेगा स्मॉल कैप में, लेकिन आपका यहाँ पर रिस्क भी ज़्यादा है। मिड कैप में भी आपको रिटर्न मिलेगा, लेकिन यहाँ पर भी आपका रिस्क है। लार्ज कैप में आपको रिटर्न मिलेगा, लेकिन इसमें आपको यहाँ से कम मिलेगा और इसमें इसमें आपको यहाँ से कम मिलेगा, यानी कि स्मॉल कैप में ज़्यादा मिलेगा, उसके बाद मिड कैप में, फिर आपको लार्ज कैप में जिसमें ज़्यादा रिटर्न मिलेगा उसमें ज़्यादा भी आपका रिस्क भी होता है। तो हम यहाँ पर एसआईपी चालू करेंगे स्मॉल कैप फंड के अंदर। तो हम यहाँ पर स्मॉल कैप पर क्लिक करेंगे, हमारे सामने बहुत सारे फंड्स निकल कर आ जाएंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब आप जिस फंड्स के अंदर अपना एसआईपी चालू करना चाहते हैं आपको अपना फंड्स चूज करना है। पर यह है bank of India small cap funds direct growth. तो हम यहाँ पर इस फंड्स के अंदर चालू करेंगे तो हम इस पर क्लिक करते हैं। इसका ए यू एम कितना है, यानी कि देख सकते हैं इसका पिछले तीन साल का रिटर्न कितना है वो आपको यहाँ पर मिलेगा। तो हम इस फंड्स पर क्लिक करते हैं, आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे, स्टार्ट एसआईपी और वन टाइम। एसआईपी का मतलब है कि आपका हर महीने कटेगा और वन टाइम का मतलब है कि सब सिर्फ आप एक ही बार पैसा लगाएंगे जितना आपके पास पैसा होगा। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं कि वन एस आई पी चालू करेंगे मात्र पाँच सौ रुपये की। तो हम यहाँ से आ जाते हैं बैक, यहाँ पर डालेंगे पाँच सौ रुपये। पाँच सौ रुपये से हम एस आई पी को चालू करते हैं, लेकिन इसमें बताया गया है कि आप मिनिमम एक हज़ार रुपये से एस आई पी चालू कर सकते हैं। तो किसी किसी फंड्स में कोई लिमिट लगा होता है और किसी किसी फंड्स में आप मात्र सौ रुपये से भी एस आई पी को चालू कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ से बैक आते हैं, बैक आने के बाद यहाँ से हम आते हैं बैक। मान लीजिए आपको एक यहाँ पर ये फंड्स मिलेगा निप्पॉन इंडिया, तो इस पर आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप डालेंगे कुछ रुपए, जैसे कि मान लीजिए सौ रुपये। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आप सौ रुपये से भी एसआईपी को चालू कर सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ ऐसे फंड्स हैं जिनके अंदर कुछ लिमिट भी है, तो यहाँ से आप अपना चूज करेंगे फंड्स। तो हम यहाँ से आ जाते हैं बैक।
बैक आने के बाद थोड़ा सा नीचे और यहाँ से हम वही वाला फंड्स चूज़ कर लेते हैं। तो हम यहाँ पर डालेंगे अपना अमाउंट, जो हमारा अमाउंट है। मान लीजिए हम एक हज़ार रुपये को एसआईपी में चालू करना चाहते हैं। अब यहाँ पर मिलेगा मंथली कि आप वीकली, तो यहाँ पर आपको मंथली और वीकली मिलेगा, लेकिन वीकली अभी शो नहीं हो रहा है, तो मंथली आप चूज़ करेंगे। और किस तारीख को आपका पैसा, आपका इन्वेस्टमेंट हो जाना चाहिए आपके इस फंड्स के अंदर, तो यहाँ पर आप क्लिक करके अपना फंड्स चूज यानी कि अपना डेट चूज करेंगे कि एक तारीख को या पाँच तारीख को, सात तारीख को, आप अपने हिसाब से चूज कर लीजिएगा। जैसे हम यहाँ पर ट्वेंटी फोर यानी कि चौबीस तारीख को चूज करते हैं, उसके बाद ओके। हर महीने के चौबीस तारीख को हमारा एक हज़ार रुपये हमारे इस फंड्स में जाता रहेगा जब तक आप यह एसआईपी को चालू करके रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर मिलेगा सेटअप एसआईपी, अगर आप इसे करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो ये जरूरी नहीं है। सेटअप एसआईपी का मतलब होता है कि आपका जो अमाउंट हर महीने कुछ बढ़ता रहेगा अगर आप बढ़ाना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर मिलेगा कंटिन्यू टू इन्वेस्ट और आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर और आपके ईमेल आईडी पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर एंटर करना है और आपके सामने ये वाला पेज निकल कर आ जाएगा। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है do you want to add nominee, तो यहाँ पर आप नॉमिनी को ऐड कर लेना। अगर आपने ऐड नहीं किया है तो हम यहाँ पर नो यानी कि नो कर देते हैं अभी। उसके बाद हमारे सामने इस तरीके से पेज आएगा, यहाँ पर मिलेगा कंसेंट सेव और उसके बाद कंटिन्यू इन्वेस्टिंग। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका यहाँ पर बैंक चूज करने का ऑप्शन आ जाएगा कि आपने किस बैंक से अपना ऑटो पे सेट करना चाहते हैं, ताकि ऑटोमेटिक आपके बैंक से आपका जो पैसा होगा वो ऑटोमेटिक यहाँ पर इन्वेस्टमेंट होता रहे इस फंड्स के अंदर। तो यहाँ पर आपको अपना ऑटो पे सेट करना है। जैसे मान लीजिए हमने इस वाले बैंक से हम सेट करते हैं, मैक्सिमम आपका लिमिट कितना सेट होगा, तो यहाँ पर बताया गया है कि मैक्सिमम डेबिट लिमिट होगा टेन लाख रुपए तक की। यानी कि अगर आप एसआईपी का अमाउंट आप बढ़ा देंगे बाद में, कुछ महीनों के बाद, कुछ सालों के बाद, तो आपको ये बार बार आपको ऑटो पे सेट करना नहीं पड़ेगा। इसका पहले से ही लिमिट यहाँ पर सेट हो रहा है इतना, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको कंटिन्यू करना है। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा, सेटअप ऑटो पे लिमिट, आप आपके सामने आ चुका है लिमिट। तो अपना लिमिट चाहो तो आप इंक्रीज कर सकते हैं या आप उसे डिक्रीज भी कर सकते हैं, जो भी आप सेट करना चाहते हैं। यहाँ पर मैक्सिमम बताया गया है, तो यहाँ पर आप चाहो तो इतना भी कर सकते हैं, इतना भी कर सकते हैं, जो आपके मन में हो। उसके बाद कंटिन्यू, जैसे आप यहाँ पर कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे, हम यहाँ पर अपना लिमिट सेट कर लेते हैं, इतना कर लेते हैं, कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपके सामने आ जाएगा जनरेटिंग वेरिफिकेशन लिंक। आपका एक लिंक जनरेट हो रहा है, थोड़ा सा आप यहाँ पर वेट करेंगे। तो हमारा यहाँ पर ऑटो पे एक लिंक जनरेट हो गया है। अब आपको नीचे दिखाई देगा कंटिन्यू, आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज दिखाई देगा वेरीफाई ऑटो पे, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर मिलेगा यानी कि ऑथेंटिकेट आपको ईमेल आईडी से, तो यहाँ पर आपको अपने ईमेल आईडी पर एक कोड सेंड करना होगा, या फिर आप लॉगिन विथ गूगल पर क्लिक करके अपनी ईमेल आईडी को यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे।
तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, वेरिफिकेशन थ्रू वेरिफिकेशन कोड यानी कि ईमेल आईडी के थ्रू हम यहाँ पर वेरिफिकेशन कोड ले लेते हैं। तो इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमारे ईमेल आईडी पर एक कोड सेंड किया गया है, वो कोड हमें यहाँ पर इंटर करना होगा। तो यहाँ से आ जाते हैं हम बैक और हमारे ईमेल आईडी पर एक कोड आया हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आया हुआ है उन्यासी सैंतालीस और तिरासी। तो हम यहाँ पर डालेंगे उन्यासी सैंतालीस और तिरासी, जैसा कि हमारा यही वेरिफिकेशन कोड है। उसके बाद यहाँ पर हमको सबमिट बटन पर क्लिक करना है। जैसे हम सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे हमारे सामने आ जाएगा क्रिएट ई मैंडेट, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको मिलेगा डेबिट कार्ड और यहाँ पर मिलेगा नेट बैंकिंग। अब आप नेट बैंकिंग डेबिट कार्ड जिससे आप चाहो उससे आप सेट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर अपने डेबिट कार्ड को ही चूज़ करेंगे, उसके बाद सबमिट। जैसे हम सबमिट करते हैं हमारे सामने आपके सामने एक नया पेज निकल कर आ जाएगा। यहाँ अब आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज आएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर इंटर करना होगा। तो हम यहाँ से ओटीपी को कॉपी करेंगे, उसके बाद यहाँ पर पेस्ट करेंगे, उसके बाद कंफर्म बटन मिलेगा, फिर आपको कंफर्म बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप एक कंफर्म बटन पर क्लिक करेंगे आपका एटीएम कार्ड दिखाई देगा, जो आपका एटीएम कार्ड आपके अकाउंट में एक्टिव होगा। उसके बाद आपको अपना एटीएम कार्ड चूज़ करना है, उसके बाद कंफर्म बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप एक कंफर्म बटन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके एटीएम कार्ड की सारी डिटेल्स पूछी जाएगी, जैसे कि आपका नाम क्या है, आपके एटीएम कार्ड का वैलिड डेट और एक्सपायरी डेट क्या है, उसके बाद आपका एटीएम कार्ड का पिन क्या है, जब आप एटीएम से जाकर पैसे निकालते हैं वो वाला पिन। उसके बाद यहाँ पर एक कैप्चा मिलेगा, ये कैप्चा आपको यहाँ पर टाइप करना होगा जैसा लिखा है। उसके बाद प्रोसीड बटन पर आपको क्लिक करना है। तो चलो हम यहाँ पर सारी डिटेल्स इंटर कर लेते हैं। आपको प्रोसीड बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने दिखाई देगा सक्सेस, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो आपका यहाँ पर जो ई मैंडेट है, ऑटो पे है, वो आपका सेट हो गया है। अब यहाँ पर बोला जाएगा प्लीज do not refresh और close this page, click here to return the mandate portal. यहाँ पर आपको कुछ नहीं, बस आपको क्लिक here पर क्लिक करना है, या आपको कुछ नहीं करना है तो ऑटोमेटिक आपका बैक हो जाएगा। यहाँ पर दिखाई देगा पेमेंट डिटेल्स और कैटेगरी है Mutual Fund पेमेंट की, आपकी लिमिट कितनी है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। आपने अपना ऑटो पे चालू किया है तो इसे आपको I agree को एक्सेप्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे मिलेगा एक्सेप्ट, हाँ मैंने ये सेट किया है तो इसे आपको एक्सेप्ट करना होगा। अगर आपने सेट नहीं किया या आप सेट नहीं करना चाहते हैं तो इसे आप रिजेक्ट कर देंगे। तो हम यहाँ पर इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। जैसे हम इसे एक्सेप्ट करेंगे हमारा जो ई मैंडेट होगा वो यहाँ पर ऑथोराइजेशन हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है।
यहाँ पर बताया जाएगा कि आपको थोड़ा सा वेट करना होगा 10 सेकेंड का, और उसके बाद आपको फिर से ऑटोमेटिक रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा इसके ऑफिशियल पेज पर। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंडेट अप्रूव्ड यहाँ पर लिखा हुआ है मैंडेट अप्रूव, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप अपना ई मैंडेट क्रिएट कर सकते हैं आप अपने Mutual Fund के अंदर अपने indmoney application में। तो जैसा कि congratulation your auto pay setup is successfully, उसके बाद कंटिन्यू। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। अब यहाँ पर दिखाई देगा auto pay under approval to your bank. अब यहाँ पर आपका यानी कि अंडर अप्रूवल में चला गया है, थोड़ा सा आपको वेट करना होगा लमसम 2 से 3 दिन का। उसके बाद यहाँ पर आपका ऑटो पेज अप्रूव हो जाएगा, पेमेंट सक्सेस हो जाएगा। उसके बाद जो आपका इंस्टॉलमेंट होगा वो आपका 24 तारीख से स्टार्ट हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप अपना SIP चालू कर सकते हैं आप अपने इस एप्लीकेशन में और इस तरीके से। तो मैं आशा करूंगा आप समझ गए होंगे, जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।